नमस्कार, आज का वीडियो सायटिका बीमारी को लेकर है। सायटिका बहुत आम बीमारी है और बहुत खतरनाक है, झंझटिया किस्म का है। यदि सायटिका आपको पकड़ ले तो आपको चलना नामुमकिन कर देगा। सायटिका एक पैर में होता है अथवा दोनों पैर का होता है। सायटिका जो होता है आपको पैर के पीछे यानी कमर के पीछे से आपको चलकर नीचे तक एड़ी तक जाता है। दो मोटा सा नस होता है जिसमें अगर कोई बीमारी होता है, दर्द होता है तो उसे हम सायटिका कहते हैं। सायटिका बहुत ही खतरनाक है, जिनको पकड़ लेता है वही इसके दर्द के बारे में समझ रहे होते हैं। सायटिका आपको एक डेग आपको बढ़ने नहीं देगा। यदि होम्योपैथिक में लक्षण मिलाकर यदि इलाज किया जाए तो निश्चित रूप से सायटिका का दर्द ठीक होता है, लेकिन इसमें लक्षण बहुत ज़रूरी है और जितने भी दवा आप जानते हैं लक्षण अनुसार देंगे तो आपको फ़ायदा अवश्य करेगा। हम आज वैलेरियाना आपको मेडिसिन के बारे में चर्चा करेंगे। वैलेरियाना का कुछ खास सिम्टम है, उसके आधार पर आप देंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। ऐसे हर दवा का कुछ ना कुछ लक्षण होता है, लेकिन हमने जो फील किया है, अनुभव किया है, उसी के बारे में हम ज़्यादा चर्चा करेंगे। वैलेरियाना का मरीज इस तरह से उसको सोए रहेगा तो आराम रहता है, उस कोई दिक्कत नहीं रहता है, लेकिन जैसे बिछावन से उठकर अपना पैर रखेगा उसी समय उसे दर्द लगेगा और जस पैर रखेगा उसके बाद उसका दर्द शुरू हो जाता है। अब बहुत करंट की तरह उसका दर्द झन से एक बार आपको करेगा, उसे लगेगा क्या हो गया, फिर पैर रखेगा, इसलिए वो धीरे धीरे पाँव रखना शुरू करता है। ये बीमारी में काफ़ी दिक्कत होता है। तो यदि आपका मरीज ये गौर से सुनिएगा, सिम्टम पर आप ध्यान नहीं देंगे तो बीमारी ठीक होना नामुमकिन है। ऐसे मैं यदुवीर यदुवीर सिन्हा के बुक से ही मैं इसका आपको सिम्टम दिखाने की कोशिश करता हूँ और आप देख सकते हैं ये तो बहुत छोटे-छोटे अक्षर में लिखा रहता है, लेकिन हम वैलेरियाना के बारे में आपको, आपको बता रहे हैं। ये वैलेरियाना आप ये अपने स्तर से बुक में अपना से देख सकते हैं। आपके पास जो भी मटेरिया मेडिका रहता होगा आप उससे इसका सर्च कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। तो वैलेरियाना में हमने जो अनुभव किया है कि ऐसे आप गौर से सुनिएगा, मरीज आपके साथ ज़रूर ऐसा कहेगा कि जैसे वो बिछावन पर रहता है, लेटा रहता है, पड़ा रहता है, कोई दिक्कत नहीं रहता है, लेकिन पैर जब ज़मीन पर रखता है तो दर्द चालू नहीं होता है। जैसे पैर रखा उसी समय तुरंत उसका रिएक्शन होता है। पैर आपको जैसे रखा दर्द उसको मारा, एक तरह का आपको हमें थोड़ा सा विचलित कर देगा, ऐसा दर्द होता है। आप इसे समझ सकते हैं कि जैसे हमने मान लीजिए ये पाँव है, ये पाँव है, अभी धरती पर नहीं पड़ा है, ऊपर है, इसमें अभी दर्द नहीं है, लेकिन जैसे आपको धरती पर पड़ेगा इसमें एक तरह का दर्द होगा बहुत ज़्यादा। इसमें टन या झन आपको जो भी भाषा में समझ सकते हैं, इसमें एक दर्द होता है। ये वैलेरियाना में आपको अवश्य ध्यान देनी चाहिए और इस ढंग के बीमारी में दो से चार खुराक में आपको ये बीमारी को ठीक कर देता है। तो वैलेरियाना से संबंधित आपको जानकारी आज का कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया अवश्य देंगे। कुछ भी पढ़ेंगे, सर्टिफिकेट इन होम्योपैथिक डिस्पेंसिंग का कोर्स करें या आप होम्योपैथी का प्रैक्टिस करें, आपको इस ढंग का मरीज मिलना ही मिलना है, कभी ना कभी मिलेगा, तो उस समय ज़रूर ध्यान रखिएगा। और अपने ऐसे तो दो चार पाँच हज़ार दवा होम्योपैथिक में है, लेकिन जिसका कहीं चर्चा होता है और जिससे बीमारी ठीक होता है और आसानी से जो मार्केट में मिल जाता है, तो वैलेरियाना आपको आसानी से मिल जाने वाला दवा है। और हम इसमें इसके बारे में मुझे विशेष कोई भी जानकारी नहीं है, लेकिन सायटिका के केस में यदि फिर से एक बार बताते हैं, ये मान लीजिए आपका पैर, ये पाँव हो गया, ये आप सो कर उठे और पाँव ऊपर है, मान लीजिए अभी धरती पर नहीं पड़ा है, पाँव ऊपर ही है, इसमें कोई आपको दर्द पीड़ा नहीं है, लेकिन चलने के लिए जैसे पैर रखे आपको मारेगा, बहुत टन से एक आवाज़ मारेगा, आपको ऐसा फील होगा कि क्या हुआ। फिर आप दूसरे पैर रखे ऐसे मारेगा, आपको हो सकता है कि फिर बैठ जाना पड़े, कुछ दूर कुछ देर तक पाँव इधर उधर करेंगे तो हो सकता है कि फिर थोड़ा सा कुछ आराम लगे, लेकिन इस ढंग के सायटिका में खूब काम करता है। और इसके इस, इसके बारे में हमें इतनी ही जानकारी है। आज के वीडियो शॉर्ट रहेगा। अब आपके यूट्यूब चैनल से मैं विदा लेना चाहता हूँ। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।